भारत के दिग्गज ऑफ स्पिनर ravichandranashwin ने टेस्ट क्रिकेट में एक नई उपलब्धि हासिल कर ली है। R Ashwin ने इंग्लैंड के खिलाफ राजकोट में खेले जा रहे टेस्ट मैच में अपने टेस्ट करियर का 500वां विकेट लिया। भारत के लिए 500 या इससे ज्यादा टेस्ट विकेट चटकाने वाले R Ashwin दूसरे खिलाड़ी बन गए हैं। उनसे पहले ये कारनामा महान स्पिनर अनिल कुंबले ने भारत के लिए किया है। 500 या इससे ज्यादा टेस्ट विकेट लेने वाले अश्विन दुनिया के ऐसे नौवें खिलाड़ी बन गए हैं। R Ashwin सबसे कम पारियों में 500 विकेट लेने वाले दुनिया के दूसरे गेंदबाज बन गए हैं। श्रीलंका के स्पिनर मुथैया मुरलीधरन ने 144 पारियों में ये उपलब्धि अपने नाम की थी, जबकि R Ashwin ने एक सौ चौरासी पारियों में ये कमाल किया है। हालांकि उन्होंने महान अनिल कुंबले को पीछे छोड़ दिया है। कुंबले ने ये काम 186 पारियों में किया था, जबकि 500 विकेटों तक पहुंचने में शेन वॉर्न को 201 पारियां लगी थी। वहीं ग्लेन मैकग्रा ने 214 पारियों में 500 टेस्ट विकेट निकाले थे। मैचों के लिहाज से भी अनिल कुंबले को अश्विन ने पीछे छोड़ा है। अश्विन ने अट्ठानवेवें मैच में ये उपलब्धि हासिल की है, जबकि अनिल कुंबले ने 105वें मैच में ये मुकाम हासिल किया था। मुथैया मुरलीधरन यहाँ भी शीर्ष पर हैं। उन्होंने 87 मैचों में 500 टेस्ट विकेट निकाल लिए थे। शेन वॉर्न को 108 मैच और ग्लेन मैकग्रा को 110 मैच 500 विकेटों के लिए लगे। अश्विन ने राजकोट में जारी तीसरे टेस्ट मैच में इंग्लैंड के ओपनर जैक क्रॉली को आउट करके 500वां विकेट लिया। इतना ही नहीं, सबसे कम गेंदों में 500 टेस्ट विकेट लेने का रिकॉर्ड ऑस्ट्रेलिया के ग्लेन मैकग्रा के नाम दर्ज। अश्विन इस मामले में दूसरे खिलाड़ी बन गए हैं। मैकग्रा ने 25,528 गेंदों में, जबकि अश्विन ने 25,714 गेंदों में ये कमाल किया था। जेम्स एंडरसन ने 28,150 गेंदें 500 विकेट लेने के लिए टेस्ट क्रिकेट में फेंकी हैं, जबकि स्टुअर्ट ब्रॉड ने 28,430 गेंद और वेस्टइंडीज के कर्टनी वॉल्श को 28,833 गेंदों पर कुल 500 टेस्ट विकेट मिले। क्रिकेट से जुड़ी सबसे पहले प्रत्येक जानकारी के लिए वीडियो को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकॉन को प्रेस करना न भूलें। Thanks for watching this video.